नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। सो आप C U E T P G Q P twenty seven mathematics का पेपर दे के आ गए। कई जगह पे एन टी की खामियां रही, कुछ एन टी की प्रॉब्लम रही। अब अपन बात करते हैं कि आपका पेपर कैसा हुआ, पेपर का लेवल कैसा था, क्या पेपर टफ था, अभी आपको क्या करना चाहिए और नेक्स्ट स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। तो कुछ कॉमन क्वेरी थी, आज मैं कहीं बाहर गया हुआ था, पर आप लोगों को इतने मैसेज आ रखे हैं कि मैं क्या ही बताऊं, तो मेरे को वीडियो ऐसा बनाना पड़ रहा है, वरना ऐसे वीडियो बनाने का कोई औचित्य नहीं है। बात यह कि रिव्यू बोलने का मतलब है कि सी you C E T paper का रिव्यू ऐसा है कि जैसे मान लो सबसे पहली बात तो ये आ रही है कि नंबर ऑफ स्टूडेंट ऐसे बोल रहे हैं कि सर मैंने इतने क्वेश्चन अटेम्प्ट करे हैं, क्या मुझे सी you C T में बी एच यू मिल जाएगा क्या, जे एन यू मिल जाएगा क्या, एच यू मिल जाएगा क्या। तो बात करते हैं कि अभी ये बोलना मुश्किल है। अभी आप लोगों ने क्या करा, क्वेश्चन सिर्फ आप वो क्वेश्चन बताया जो आपने अटेम्प्ट करें। अभी आपको क्या पता कि आपकी एक्यूरेसी क्या है। मैं मानता हूँ चलो आपकी एक्यूरेसी अच्छी है, बट जब अपन पेपर देख के आते हैं तो आपको अपनी एक्यूरेसी वो अच्छी लगती है। जब क्या होता है अपन डिस्कस करते हैं दोस्तों के साथ तो ऐसा लगता है कि अच्छा इस क्वेश्चन में ये ऑप्शन होगा, इसमें ये ऑप्शन होगा, तो आपके कुछ क्वेश्चन गलत होते हैं। फिर जब रेस्पॉन्स की आती है तब थोड़ा और आइडिया लगता है। तो अभी पहले से प्रेडिक्ट करना बिल्कुल भी गलत बात है और ये पॉसिबल भी नहीं। अगर कोई कर भी रहा है तो वो बिल्कुल भी ऐसे मतलब अकॉर्डिंग वाली बात नहीं है कि ऐसा सूट नहीं करते, कि ऐसा वैल्यूएबल बात नहीं है। पर मोस्टली क्वेश्चंस जो मैंने देखे हैं अभी पेपर का लेवल की बात करने से पहले बताऊं कि जब स्टूडेंट ने अटेम्प्ट करे तो वो एवरेज अटेम्प्ट है वो पचास से साठ है। मोर सबसे ज्यादा स्टूडेंट इसी को लेके हैं। सत्तर प्लस वाले भी हैं, कुछ स्टूडेंट अस्सी प्लस वाले भी हैं, कुछ स्टूडेंट है वो चालीस के राउंड भी है और कुछ चालीस प्लस भी है। पर मोस्टली जो अटेम्प्ट वाला पार्ट है वो लोग ये बता रहे हैं पचास से साठ के बीच में एवरेज अटेम्प्ट यही है। और जो एवरेज अटेम्प्ट होता है कट ऑफ हमेशा एवरेज के आसपास ही रहती है, ठीक है। तो पर अभी कट ऑफ के बारे में ये तो आपके अटेम्प्ट है, अभी पता चलेंगे। जैसे मान लो किसी ने बावन क्वेश्चन अटेम्प्ट करे और उसके पचास सही है, दो गलत है। एक स्टूडेंट ऐसा उसने सत्तर प्लस कर दिए, उसके पंद्रह गलत हो गए, तो वो तो इससे नीचे चला गया ना। तो ऐसा अभी कुछ बोलना पॉसिबल नहीं कि कट ऑफ क्या रहेगी। तो मैं भी आपको यही बोलूंगा कि कट ऑफ के बारे में आप बिल्कुल भी आइडिया ना लगाएं और इसके बारे में अभी एक बार नहीं सोचें, आपका ये काम नहीं है। सबसे पहला काम आपका आज तो कि आप एकदम बढ़िया से रिलैक्स करो, खाना वाना खाओ, आराम से सो अच्छे से। दूसरी बात यह आती है कि अभी मतलब आपको क्या करना चाहिए। दूसरी बात ये कि अभी आपको क्या करना चाहिए, तो सबसे पहली बात है कि अभी आपको डी यू ई टी पे फोकस करना चाहिए। उसके पहले इस पेपर का एनालिसिस करने के बाद एक पेपर का लेवल कैसा था, पेपर से क्या सीखने को मिलता है। तो पेपर का लेवल है वो मैं इसे बता देता हूँ कि पेपर का जो लेवल है वो मॉडरेट ही बोल सकते हैं, ईजी नहीं बोल सकते। अगर इजी होता तो स्टूडेंट के चालीस प्लस वाले स्टूडेंट नहीं मिलते, पचास प्लस साठ प्लस वाले सारे स्टूडेंट होते हैं। अभी चालीस पे राउंड भी है तो इसका मतलब इजी तो नहीं था। और हार्ड इसलिए नहीं बोल सकते कि तो हार्ड बोलते तो अस्सी प्लस क्वेश्चन दो घंटे में करना और सौ क्वेश्चन वो आसान काम नहीं है। इसलिए पेपर का लेवल तो मॉडरेट ही था। और आपने कुछ मिस्टेक्स करी है जो आपको ध्यान देने वाली बात है। वो मिस्टेक क्या करी है वो जैसे मैं नोट कर पा रहा हूँ, वो मिस्टेक मेरे को ऐसा लगता है कि एक तो आपके साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या हुई थी, टाइम मैनेजमेंट की हुई थी। और टाइम मैनेजमेंट में भी दो बातें हैं, एक तो आप लोगों को टाइम कम लगा था और कुछ जगह एन टी की गलती से स्टूडेंट्स को एक्स्ट्रा टाइम भी मिला है, जो कि गलत बात है। गलत बात ऐसा है कि भाई कहीं कहीं पेपर में मैंने सुना कि दो घंटे तीस मिनट भी मिला है आपको। अब दो घंटे तीस मिनट नहीं मिलने चाहिए ना सभी स्टूडेंट को। अगर दो घंटे तीस मिनट मिलते तो अच्छी बात है, पर सभी को नहीं मिले, कुछ को मिले तो ये तो गलत बात है ना।
क्योंकि वो एन टी की प्रॉब्लम थी, सेंटर चेंज हो गया एंड टाइम पे, ये तो एन टी की गलती थी। पर ये तो मैं ऐसे बोलूँगा सिस्टम की गलती है, इसमें अपना कुछ नहीं चल रहा। तो अपन एक ऐसे सिस्टम को अपनी आवाज उठा सकते हैं सिस्टम के लिए, पर वो अपने बोलने से सही होने वाली नहीं है जल्दी से। ये कुछ हाई अथॉरिटी काम करेगी तभी होगी। हालांकि अपन कोशिश करेंगे कि डीयूईटी के एग्जाम में ऐसा नहीं हो, बट आपको तैयार रहना पड़ेगा हर काम के लिए कि कैसे क्या करना है। तो पहली गलती तो मुझे लगता है आपका टाइम मैनेजमेंट नहीं बैठा, यानी कि बहुत स्टूडेंट ऐसे बोल रहे हैं कि सर दो घंटे का पता ही नहीं चला कब पूरे हो गए, दो घंटे आपके जल्दी पूरे हो गए, आपको टाइम का पता नहीं चला। पहली गलती तो ये। दूसरी, कुछ क्वेश्चंस थे जिन्होंने आपको चौंकाया, जैसे स्टेटमेंट वाले थे, एसर्शन वाले थे, तो उनसे थोड़ी गड़बड़ हुई आपको। तो सबसे पहला काम अभी आपको करना चाहिए, अपनी मिस्टेक्स को नोट करें कि आपने क्या गलती करी और इस पेपर से सीखें कि भाई आपकी ये गलती है, उनको नोट करें। टाइम मैनेजमेंट आपको कैसे करना है वो ध्यान रखें, और ये गलतियां दोबारा रिपीट नहीं होनी चाहिए। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि रिपीट नहीं होनी चाहिए। आपने जो गलती करी है उसको एक्सेप्ट करो और उसको देखो कि भी हाँ उसको गलती अब दोबारा से नहीं करनी है, ठीक है। तो पेपर का लेवल मॉडरेट था। अभी इसको डीयूईटी के लिए एज ए मॉक टेस्ट लीजिए और पाँच सात दिन वेट कीजिए आप, क्योंकि ग्यारह सितंबर तक है। अभी आपको पता है ग्यारह बारह सितंबर तक पेपर चल रहा है, तो बारह सितंबर से पहले तो इसके रिस्पॉन्स के आने के चांसेस नहीं है। तो बारह सितंबर तक इसके रिस्पॉन्स की आ जाएगी, उसके बाद अपन इसके आंसर की के बारे में बात करेंगे। अभी आप लोग कुछ आइडिया दोगे, कुछ क्वेश्चन के ऑप्शन आपको पता होंगे, कुछ के नहीं होंगे। जैसे अभी मैंने देखा था स्टूडेंट ऐसे बोल रहे कि सर आपने जो बताया था कॉन्वेक्स और कॉनकेव के एग्जाम्पल आए थे एक्स स्क्वायर और माइनस एक्स स्क्वायर, ये दोनों एग्जाम्पल मैंने एल पी पी की फिफ्थ क्लास में आपको सोल्व कर रखे, अगर आप देख सकते हैं फिफ्थ क्लास आपको मिल जाएगी अभी भी, उसमें सोल्व कराएं। कुछ स्टूडेंट बोले कि सर मॉक टेस्ट भी क्वेश्चन आए थे, पर अभी उनको पता नहीं कौन से क्वेश्चन थे। तो ऐसा है कि आपके लिए CUET में मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको EXPONENTIALMATHEMATICS से हेल्प मिली होगी, वो फायदेमंद रही होगी। और डीयूईटी में अपना रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। CUET में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता था, पर डीयूईटी में आप देखेंगे अगर तीन सौ सत्तर सीट है उसमें से एक सौ पचासी पे एमएस एंट्रेंस एग्जाम होता है, तो सौ प्लस स्टूडेंट आपको यहाँ पर EXPONENTIALMATHEMATICS से मिल जाएंगे। आप स्टूडेंट से बात कर सकते हैं, सबके इंटरव्यू देना पॉसिबल नहीं है और मैं भी थोड़ा बिजी चल रहा हूँ, क्योंकि कुछ लोग तो शर्माते हैं, वो देना नहीं चाहते कि नहीं नहीं हम ऐसे ही बोल देंगे, वो है। और डीयूईटी के लिए आपको स्पेशल स्ट्रेटजी मिलेगी, आपको ऐसी टेस्ट सीरीज मिलेगी जिसमें आपको कोई पे नहीं करना होगा। वो जो पे कहाँ पे मिलेगी, क्या मिलेगी, वो मैं आपको बता दूंगा, एज ए मॉक टेस्ट है, तो आपको वो वाली गलती बिल्कुल नहीं करना, प्रैक्टिस करनी है आपको बार बार क्वेश्चंस की, तो उससे अगर टेस्ट देंगे तो आपका टाइम मैनेजमेंट हो जाएगा। और EXPONENTIALMATHEMATICS की तरफ से भी आपको तीन टेस्ट मिलेंगे, तो आपके इतने टेस्ट सफिशिएंट होते हैं। अगर इतने आप टेस्ट दे देते हैं और इसकी क्या स्ट्रेटजी रहेगी, डीयूईटी का एग्जाम कब होगा, तो ये सारी बातें आपको एक जल्द ही सेपरेट वीडियो में मिल जाएगी। पर अभी मैं आपको ये बात बोलूंगा कि आप क्या करें, ये जो CUET का जो अपना पेपर हुआ है उससे कुछ सीखने की कोशिश करें। सीखने के इन the sense कि आपने अगर मान लो सत्तर क्वेश्चन भी करें, अस्सी क्वेश्चन भी करें, जितने करें वो अच्छी बात है। जैसा भी करा आपका पेपर, इसको एकदम बिल्कुल भी, क्योंकि पेपर एक और भी देना आपको, डीयूईटी का पेपर एक और भी देना, इसलिए इसको बर्डन भी नहीं लेना है और एकदम आराम से लेने की बात यही है। और अभी जैसे इसमें बहुत सारी चीजें मैटर करेगी, जैसे लोग बात पूछ रहे हैं कि सर जे एन यू मिल जाएगा क्या, बी एच यू मिल जाएगा क्या, तो आप टेंशन बिल्कुल भी मत लें, क्योंकि CUET होने का फायदा यही है कि अगर आपके मार्क्स कम भी है ना तब भी आपको कॉलेज में एडमिशन मिलेगा।
कम मार्क्स कैसे मिलेगा वो आप थोड़ा सा ऐसे सोच सकते हैं। जैसे मानो किसी स्टूडेंट के, मतलब आपको पता है कि जे एन यू में सोलह सीट है, सोलह प्लस तीन है, तीन तो रिजर्व है, सोलह सीट है। तो अगर मानो सत्तर प्लस स्टूडेंट है, ऐसे बोल सकता हूँ कि मैं अस्सी प्लस मानो किसी के नंबर आ रहे हैं, वो सोलह स्टूडेंट है, तो ओबियस बात है हर कोई जे एन यू में जाना चाहेगा, सोलह में से दस तो जाना चाहेंगे ना, तो अस्सी प्लस वाले दस स्टूडेंट तो मिलेंगे मुश्किल से, वो दस चले गए, बाकी बचे मानो सेवेंटी फाइव से ऊपर मान लो तो तीस स्टूडेंट है, तो वो टॉप के तीस स्टूडेंट सेवेंटी फाइव वाले हैं, वो हो सकता है बी एच यू में जाए, हो सकता है वो एच यू में जाए, एच यू बी एच यू में तो सीटें ज्यादा है, हो सकता है कोई जे एन यू में चला जाए, कोई जे एन यू वाला बच जाए। तो इसका मतलब जैसे जैसे नीचे आएंगे अपन तो नंबर कम होते जाएंगे और स्टूडेंट जो अच्छे मार्क्स वाले वो चले जाएंगे। और आप ऐसे माना चलेगा टॉपर के अगर पचासी है तो सेकंड वाले अठहत्तर पे मिलेगा, फिर बहत्तर पे, धीरे धीरे कम हो जाता है सिनारियो। तो इसका मतलब क्या कि एडमिशन आपको मिल जाएगा, तो इसलिए वो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर किसी के कम नंबर तो भी एडमिशन मिलेगा, तो वो तो बिल्कुल भी फ्री रहो। और इससे ज्यादा फ्री किसके लिए रहो आप, डीयूईटी एग्जाम के लिए एकदम से मस्त रहो, क्योंकि आपको डीयूईटी के पेपर में अच्छा करना है और वहां पे आपको टाइम की प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यहाँ पे दो घंटे में आपको कितने क्वेश्चन करने हैं, पचास क्वेश्चन ही करने हैं। और यहाँ पे कितने थे अपने पास, दो घंटे में सौ क्वेश्चन थे, तो पेपर का लेवल थोड़ा सा ईजी से मॉडरेट ही रहता है, क्योंकि दो घंटे में सौ क्वेश्चन करना आसान काम नहीं है। आप दो घंटे में पचास करने और इसकी प्रैक्टिस आपको बिल्कुल अच्छे से मिल जाएगी। आप पांच छह टेस्ट दे दोगे ना, पांच छह टेस्ट पेपर दे दोगे और उसका ढंग से एनालिसिस कर लोगे कि क्या एनालिसिस करना आपने, कैसे क्वेश्चंस करने हैं, क्या स्ट्रेटेजी रखनी है, तो आपको एकदम अच्छे से आइडिया हो जाएगा। और इसी के भी मैं ऐसे बोलूंगा कि पीवाईक्यू सॉल्व करो। अब आपको खुद से समझ आ गया होगा कि पीवाईक्यू की इंपॉर्टेंस कैसी है। आप ये CUET के पेपर में देख सकते हैं कि पीवाईक्यू की इंपॉर्टेंस क्या है। और दूसरी बात, जो चीज पढ़ते हैं उसका कॉन्सेप्ट अच्छा होना चाहिए। जैसे कुछ स्टूडेंट है, एक दो स्टूडेंट अपने वो ऐसे बोले कि उन्होंने काउंटर एग्जाम्पल ट्रिक लगाई थी कि ऑप्शन से करने का ट्राई किया कि लास्ट दो तीन वीडियोस में आपको बोलते आया था कि टाइम का ध्यान रखना स्पेशली, क्योंकि दो घंटे के पेपर में टाइम का पता नहीं लगता है, इसलिए टाइम वाली स्ट्रेटेजी को जरूर अपनाएं और अपनी गलतियों को नोट डाउन करें। और ऐसा अभी कट ऑफ वट ऑफ की बात करने का कोई चांसेस नहीं है, कोई भी मतलब यूजलेस है। अभी रिस्पॉन्स की आएगी, पेपर का पता लगेगा, आपकी एक्यूरेसी पता लगेगी, आप खुद ही बता दोगे कि क्या कट ऑफ रहने वाली है। तो इसके लिए मतलब ये कि आप डीयूईटी की धुआंधार स्ट्रेटेजी के लिए तैयार रहें, आपको जल्द से मिल जाएगी। और तब तक के लिए अभी तो एक बार रेस्ट करें और कैसे पढ़ना है, कौन से टॉपिक को ज्यादा पढ़ना है, किस पे क्या फोकस करना है, वो आपको जल्दी मिल जाएगा। सो I hope आपको थोड़ा रिलैक्स मिला होगा इस वीडियो से। अगर जैसा भी आपका रिव्यू है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और अपने Telegram channel at the rate exponential mathematics two five three one पे भी अपनी डाउट या अपना जो रिव्यू है वो आप शेयर कर सकते हैं। So thank you.